स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। दोस्तों एक बात कहना चाहूंगा, अगर आपको रास्ते में कोई सैनिक की गाड़ी दिखाई दे जिस पर काला झंडा लगा हुआ हो तो कृपया हार्न ना बजाएं। मैं कहना चाहूंगा वो गाड़ी जो होगी वो हमारे देश के शहीदों के शव ले जाने वाली होगी। उसमें आपके देश की दोस्तों रक्षा में अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर जवानों का पार्थिव शरीर ले जा रहा हो रहा होगा वो काफिला या वो गाड़ी। तो उम्मीद करते हैं आप लोग मेरी बात को समझेंगे, क्योंकि आज जो ये चालीस जवान शहीद हुए हैं तो वो गाड़ियां कभी न कभी उनके घर तक तो ज़रूर पहुंचेंगी, तो उसका सम्मान करें और ध्यान दें। यह जानकारी अपने अन्य सभी ग्रुप व साथियों को भी दोस्तों शेयर कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। भिगोकर खून में वर्दी कहानी दे गए अपनी, मोहब्बत मुल्क की सच्ची निशानी दे गए अपनी। मनाते रह गए वैलेंटाइन डे यहाँ हम और तुम, वहाँ कश्मीर में सैनिक जवानी दे गए अपनी। नमन वीर जवानों को नमन है। ये ऐसे मैसेज एक नहीं हजारों मैसेज आ रहे हैं मेरे पास, ताकि चैनल पर आवाज़ जरूर उठाई जाए इस चीज़ को लेकर के। लेकिन ये वीडियो था आंगनबाड़ी बहनों के लिए जिन पर कार्रवाई हुई है, जो कार्रवाई एक तरह से सही नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का all India anganwadi news channel में। बात करने जा रहे हैं आज की हम बड़ी खबर की, जो कि उत्तर प्रदेश से निकल के आ रही है। यहाँ पे आप साफ साफ देख रहे हैं कि नौकरी पर संकट और कार्रवाई वगैरह को लेकर के सरकारी पत्र जो आ चुका है, हम आपको वही दिखाने जा रहे हैं सीधा। और जो कि आया है आपके निदेशक जी जो हैं शत्रुघ्न सिन्हा जी, तो उनकी तरफ से भेजा गया है शत्रुघ्न सिंह जी की तरफ से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये निदेशालय बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश की तरफ से पत्र है आप लोगों के लिए। गौर से सुनना मेरी बातों को, और साथ ही साथ आप लोगों को एक और बड़ी खबर मैं इस खबर के बाद में देना चाहूँगा। यहाँ पे पहले आप देख लीजिए, बारह फरवरी को यह जारी कर दिया गया था जिला कार्यक्रम अधिकारी प्रतापगढ़ की को। तो जहाँ जिला अधिकारी जो प्रतापगढ़ हैं उनके लिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अपर मजिस्ट्रेट लखनऊ द्वारा अवगत कराया गया है कि आपके जनपद की श्रीमती जो सुषमा कुरील जी हैं परियोजना गौरा, श्रीमती शीला त्रिपाठी परियोजना कुंडा, श्रीमती सरला पाल जी हैं परियोजना बिहार, श्रीमती कुसुम गुप्ता जी हैं परियोजना शिवगढ़ एवं कुछ अन्य आंगनबाड़ी कार्यकर्तियां, कुछ अन्य भी हैं इसमें जो धरना स्थल लखनऊ में उपस्थित हैं। लिखा है बारह तारीख को निर्गत किया गया उसी के अनुसार, जबकि शासन द्वारा हड़ताल पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है तथा माननीय न्यायालय द्वारा जनहित याचिका में हड़ताल को अवैध घोषित किए जाने का आदेश पारित किया गया है। आप तत्काल जांच कर उक्त कार्यकर्ती एवं अन्य के संबंध में हड़ताल में भाग लेने की पुष्टि कर लें तथा हड़ताल से जो उसमें जो भाग लेने की पुष्टि होने पर संबंधित के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई कर आज देर जो है सायकाल तक जो आपका अधो हस्ताक्षरी को अवगत कराना सुनिश्चित करें। ये चीज़ें डाली गई थी बारह तारीख को, तो कार्रवाई को लेकर के बराबर ऐसा पत्र देखने को मिला है। तो हो सकता है बहनों के ऊपर ये संकट खड़े हो रहे हों, लेकिन मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे हड़ताल की बात कही जा रही है, बहनों की वो हड़ताल नहीं थी, बहनों का वो धरना था। मेन पहला पॉइंट एक तो ये नोट कर लीजिए, जिस पर लोगों को, सभी लोगों को ध्यान देना है। पहला कि हड़ताल नहीं थी, ये था धरना था बहनों का, ये भी आप याद रखना। तो यहाँ पे जगह नहीं है लिखने के लिए। और दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा, जो कि जायज़ इसलिए था, यहाँ पे आवाज़ दब रही थी जनता की। अगर सरकार ने तीन महीने कह, कह करके वादा किया था और दो साल हो चुके हैं, उनको राज्य सरकार के द्वारा मानदेय बढ़ोतरी नहीं की गई, जो कि वादा खिलाफी कही जा रही थी। तो उस वादा खिलाफी को देखते हुए बहनों ने अपनी आवाज़ उठाई थी धरने के माध्यम से। तो दूसरी बात ये यहाँ पे नोट की जाए। तीसरी बहनों का क्या कहना था कि हड़ताल जो है वो अन्य यूनियन करते हैं, बहनों ने सिर्फ धरना किया था, धरने के आधार पर ही वहाँ पे वो डटी रही थी, अपना अनिश्चितकालीन उनका धरना था, हड़ताल नहीं थी उनका कहना है। और यहाँ पे कहना है कि हड़ताल जो थी, जैसे कि अन्य हड़तालें हुई थी पिछले समय जो बीत गया वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे जो ये हुआ वो धरना था। सरकार को ऐसे कदम नहीं उठाने चाहिए थे। हम लोग, ये लोग जो थी हमारी बहनें, ये अपनी आवाज़ को उठा रही थी, सरकार से विनती थी, गुहार थी एक तरह से, जो वादे सरकार ने किए थे उनको लगाने के लिए। लेकिन यहाँ पे आज उनके नौकरी को लेकर के संकट देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है ये नोक झोंक जो सरकार के साथ चल रही है, जल्द ही अगर ऐसे अत्याचार और भी बढ़ते रहेंगे, क्योंकि पहले डायरेक्टर महोदय जी के द्वारा बताया जा रहा था, एक आइडियो वायरल हुआ था चैनल के द्वारा, वहाँ पे बताया गया था कि हर जो है धमकियां दी गई थी, एक बहन थी। और यहाँ पे अब जाके ऐसे पत्र भी आ चुके हैं जो कि उन पे कार्रवाई को लेकर के अब यहाँ पे नाम भी पड़े हुए हैं बाकायदा, सुषमा कुरील जी, ये सभी बहनों के। तो यहाँ पे और भी देख सकते हैं। तो जो भी लोग थे, तो आप ये सब चीज़ें याद रखना, ध्यान देना, मेरी बातों को समझना। तो हो सकता है कुछ ना कुछ हो, लेकिन मैं पूछना चाहूँगा और जानना चाहूँगा कि क्या ये चीज़ें ना ये राज्य कर्मचारी के दर्जे में है, ना तो ये किसी आप किसी भी दर्जे में आते, तो फिर आप किस आधार पर इन पर ये एस्मा लागू हुआ था। एस्मा तो बताया जाता है लोगों के द्वारा, जो बहुत से वकील लोग, उन, उनका ये कहना था कि एस्मा जो है इन लोगों पर लागू नहीं होता। ऐसी तमाम चीज़ें सुनने में आ रही थी, मीडिया में आ रही थी। लेकिन यहाँ पे मैं फिर कहना चाहूँगा, ये धरना था उनका कहना है बहनों का, और धरना वो अपनी मांगों को लेकर के कर रहे थे। सरकार ने तीन माह का समय दिया था, कमेटी कही थी, सम्मेलन कहते रहे, लेकिन फिर किया क्यों नहीं? वादा खिलाफी जब सरकार करते है तो उसका कुछ नहीं, लेकिन आम जनता, आम बहनों को परेशान किया जाता है, उनकी नौकरियों की धमकी दी जाती है। वो अपनी आवाज़ उठाने के लिए आज लोकतंत्र में डर रहे हैं। कारण है ऐसे ही पत्र जो ऐसे निकाले जाते हैं, भेजे जाते हैं, उन पर दबाव बनाया जाता है। तो अगर ऐसा ही चलता रहा तो किस लिए ये लोकतंत्र जिंदा रहेगा आवाज़ उठाने के लिए? क्या यहाँ पे लोग अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते धरने के माध्यम से? कोई वहाँ पे जो है सब कुछ तो शांतिपूर्वक हुआ, कोई भी तरह की उपद्रव नहीं हुआ, तो आप कैसे ये चीज़ें कर सकते हैं? तो ये तमाम चीज़ें सुनने में आ रही हैं। लेकिन मैं कहना चाहूँगा, आज ज़्यादा नहीं मैं कहना चाहता हूँ, क्योंकि आज सब जानते हैं क्या घटना हुई है कल, तो उसको लेकर के सभी चिंतित हैं। तो ऐसी चीज़ों पर आज ज़्यादा बहस नहीं करना चाहते हैं। आज सभी की आंखें नम हैं। कारण आपको हम बताते हैं। हमारे कोई कह रहा चौवालीस जवान शहीद हुए हैं, कोई कह रहा चालीस। कहीं टीवियों पे देखते हो तो न्यूज़ चैनल के माध्यम से सैंतीस जवानों की पुष्टि ही की जा रही है। ऐसी तमाम चीज़ें देखने को मिल रही हैं। बहुत से जगह बारह जो हमारे जवान उत्तर प्रदेश से भी शहीद हुए हैं, तो वहाँ पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने भी उनको आश्वासन दिया है, यानी कि कहा है, ऐलान किया कि 25 लाख रुपए जो हर जो शहीद हुए हैं उनके परिजनों को दिए जाएंगे और उनके नाम से जो शहीद हुए हैं उनके नाम से उनके गांव वगैरह में सड़क भी बनवाई जाएगी उन्हीं के नाम पर। ऐसी ऐसी चीज़ें कही गई हैं। और माननीय जो अभी बैठक हुई थी आपकी सवा नौ बजे से लेकर के करीब एक घंटा मान के चलिए चालीस मिनट से ऊपर बैठक चली, जिसमें फैसले क्या लिए गए हैं, मेन पॉइंट ये आप नोट करना मेरा। उसमें फैसले ये लिए गए हैं, मोदी जी ने साफ साफ कह दिया है एक एक खून का बदला मैं लूंगा और इनका जो ये बलिदान है वो व्यर्थ नहीं जाएगा। अब देश की जनता कैसी है मैं सोच बताता हूँ बहुत सी चीज़ों का। विपक्ष की पार्टियां हमेशा क्या करती हैं, छीटा छानी करती रहती हैं, वो हमेशा तर्क वितर्क करती रहती हैं। आज वो समय नहीं रहा है जब एक दूसरे पर उंगली उठाएं। आज समय है तो जो मजबूती से कदम में कदम मिलाकर, हाथ पर हाथ मिलाकर के आगे बढ़ना, एकजुट होकर के पूरा देश जो इस आतंकवाद की जड़ को ख़त्म करने के लिए आवाज़ उठाए तब तो ठीक है, लेकिन कांग्रेस निशाना साधती है बीजेपी पर, तो आज ये सब चीज़ें ना करें। अभी मायावती जी का बयान आया एक तरह से, उन्होंने शोक बहुत जो है जताया और कहा है कि उनकी जो पार्टी है वो साथ है बीजेपी सरकार के इस आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए और पूरा सहयोग भी उनका। और कहना है मायावती जी का कि हम सब मिलकर के आज सभी पार्टियों को आज एक होकर के इस जो बड़े मुद्दे हैं, मसले हैं, जैसे कि आतंकवाद, इस पर कुछ करना चाहिए। सभी लोगों को एक होकर के कदम उठाने चाहिए। आज आरोप प्रत्यारोप नहीं लगने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बात हमारी राजनीतियों की नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे बात हमारे जवानों की होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आज जवान शहीद हुए हैं, उनको आप राजनीति में मत तोलें। तो ये चीज़ें हैं। और ये देखिए, ये हमारे माननीय सिद्धू जी हैं, न्यूज़ एटीन वालों की तरफ से ये पोस्ट डाली गई है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें लिखा क्या है, ये कांग्रेसी पाकिस्तान दलाल फिर शुरू हो गए। आप ये बहुत सी ऐसी चीज़ें लिखी हैं जिसको लेकर के पोस्ट पर इनको गालियां तक की दी गई हैं। कारण इनका क्या है, पुलवामा पर अभी देखा चालीस से ज़्यादा बेचारे जवान शहीद हुए, जिनके घरों में शहीद हुए, उनसे पूछिए जाके। पाकिस्तान का ये बता रहे हैं कि बचाव कर रहे हैं, बोले हैं आतंकवाद का कोई देश नहीं होता है। तो देश भले ही कोई ना हो, लेकिन हर बार हिंदुस्तान ही शिकार क्यों बनाया जाता है, हमेशा अब इंडिया पर ही ऐसी चीज़ें क्यों की जाती हैं जो जिनका असर देखने को मिल रहा है। अभी आपने देखा इतने जवान शहीद हुए, ऐसे हर बार ये चलता रहता है, देश में ये कब तक चलता रहेगा। और हर कोई जानता है पाकिस्तान में ये सब चलता रहता है और बराबर ऐसी नापाक हरकतें की जो है लगातार होती रही हैं। तो अभी तो मोदी जी का साफ-साफ कहना है कि आने वाला जो ये समय है उसमें जन सभी को इसका अंदाज़ा लग जाएगा और अभी परेशान मत होइए पूरे देश के लोग, ताकि यहाँ पे जो लोग हमारे देख रहे हैं वीडियो उनको यह लग रहा होगा हम सपोर्ट कर रहे हैं, हम सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर बहस नहीं की जा सकती है, आप लोगों को जानकारियां नहीं भेजी जा सकती हैं, सिर्फ और सिर्फ भरोसा दिलाया जा सकता है, जैसे सरकार भरोसा दिला रही है। कदम जब सही समय आता है, सम-, उचित समय पर ही उठाए जाते हैं, उचित कार्रवाई की जाती है। तो ये चीज़ें हैं ये। और जो लोग कहते हैं जवानों को छूट दे दीजिए, जाकर के घुस के मारेंगे, अरे भैया हमेशा युद्ध से ही जो है हर मसले का हल नहीं निकलता, आप जानते हैं, क्योंकि हम जानते हैं अगर हमारे परिवार से कोई वहाँ पे मौजूद होगा वो उस लड़ाई में, तो उनके घर वालों को पता होता है लड़ाइयों का नतीजा क्या होता है। आप तो बैठे हैं, हम तो बैठे हैं घरों में, जो लड़ते हैं वो शहीद होते हैं, उनसे पूछिए जा करके। तो हर चीज़ को सोच समझ के सरकारें फैसले कदम उठाती हैं। सर्जिकल स्ट्राइक जो पिछली हुई थी, क्या वो चिल्ला करके की गई थी? चिल्ला करके कुछ नहीं होता, जब हो जाता है उसके बाद में फिर चिल्लाया जाता कि हमने ये किया है। पहले चिल्लाएंगे तो वो लोग पहले से तैयारी करके जुटेंगे। आप समझते हैं चीज़ों को, अगर समझदार होंगे तो समझ जाएंगे। उचित समय आएगा तो आप लोगों को इसका खून का बदला जो आज लेना होगा वो सरकार बखूबी लेगी। बस ज़रूरत है तो सभी पार्टियों को आज एक साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की। बहुत से देशों से मैसेज भी आए हैं, जो ट्विटर वगैरह अकाउंट चला रहे हैं वो लोग अपने देश को सांत्वना दे रहे हैं, अपनी जो उनकी संवेदनाएं हैं वो व्यक्त कर रहे हैं कि आज हम सब मजबूती के साथ आपके साथ खड़े हैं, जो भी आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए कदम उठाए जाएंगे वो सब हम मिलकर के करेंगे। तो तमाम चीज़ें हैं यहाँ पे। और आपको एक बात बताना चाहूँ, चाहता हूँ, भिगोकर खून में वर्दी कहानी दे गए अपनी, मोहब्बत मुल्क की सच्ची निशानी दे गए अपनी, मनाते रह गए वैलेंटाइन डे यहाँ हम और तुम, वहाँ कश्मीर में सैनिक जवानी दे गए अपनी। नमन वीर जवानों को नमन है। ये ऐसे मैसेज एक नहीं हजारों मैसेज आ रहे हैं मेरे पास, ताकि चैनल पर आवाज़ जरूर उठाई जाए इस चीज़ को लेकर के। लेकिन ये वीडियो था आंगनबाड़ी बहनों के लिए जिन पर कार्रवाई हुई है, जो कार्रवाई एक तरह से सही नहीं है। क्यों सही नहीं है उसको लेकर के मैंने भी बहुत बताया, और सब लोग जानते हो कि अगर आवाज़ उठानी है तो हम लोग अपनी आवाज़ तो कम से कम लोकतंत्र में उठा सकते हैं। फिर ये धरने थे, कोई बड़ी हड़ताल नहीं थी जिससे उपद्रव हो या ऐसे माहौल हो हमारे देश में जिससे कि हमारे देश की जनता को भी जो दिक्कतों का सामना करना पड़े। तो ये चलिए आगे मिलते हैं आपको अगले वीडियो में अगली खबरों के साथ में।